बिश्मिल्लाय रभाने लगीम, अस्सलाम अलेकुम स्ट्रेंट्स, हावर यू, I hope you all are fine and safe कैसे हैं आप लोग सब ठीक ठाक हैं, आज हमारी उल्ट की क्लास है, और मैं आपकी टीचर मिस्ट सीप कॉसर हूँ, चले आएं देखें कि आज हम उल्ट में क्या पढ़ेंगे आपको याद हैं हमने लास्ट वर्क क्या किया था, हमने बुक वर्क किया था, पेज नमबर 63, 64, 65 अब आज हमारा नहीचर लैसन स्टार्ट होगा, नहीचर लैसन के नेम है आज हमारा बिल्लो का बस्ता, चलें सब मैम के साथ रीट करें, मैम रीट कर रही है छोटी सी बिल्लो छोटा सा बस्ता ठूंसा है जिसमें कागस का दस्ता लकडी का गोड़ा रूई का भालू चूरन की शीशी आलू का चालू बिल्लू का बस्ता जिनकी पटारी जब इसको देखो पहले से भारी लट्टू भी इसमे रसी भी इसमे डंडा भी इसमे गिल्ली भी इसमे ए प्यारी बिलो ये तो बताओ क्या काम करने स्कूल जाओ उर्दू ना जानो इंग्लिश ना जानो कहती हो खुद को बिल की सिबानो उमर की इतनी कच्ची नहीं हो, छे साल की हो बच्ची नहीं हो बाहर निकालो लकड़ी का घोड़ा, ये लट्टू रसी, ये गिल्ली डंडा गुडिया के जूते जम पर जुराबें, बस्ते में रखो अपनी किताबें मुणा बनाओ, स्कूल जाओ, एप्यारी बिल्लो, एप्यारी बिल्लो क्या समझ में आया बिल्लो के बस्ते से आपको, मैंने रीट किया लेसन एक बच्ची है बिल्लो जिसने अपने बैग के अंदर, अपने बस्ते के अंदर सब चीजें डाली हुई है क्या क्या डालावा है उसने अपने बस्ते में लकड़ी का घोड़ा डालावा है रूई का भालू डालावा है चुरन की शीशी डाली वी है उसने अपने बैग में लट्टू रसी डालावा है उसने गिली डेंडर डालावा है अपने बैग के अंदर तो ये सब चीजें बैग कहा है कि बिल्लो पेटा अपने बस्ते में आपने ये सब चीजे नहीं रखनी और आपने बस्ते में अपनी किताबे रखनी है और स्कूल जाना है आपने क्योंकि जब आप ये सब चीजे नहीं रखेंगे बैग में तो फिर आप स्कूल जाके क्या करेंगे जब स्कूल जाएं Okay trends हमने बिलो के बस्ता रीट कर लिया आपने समझ भी लिया होगा बिलो के बस्ता में क्या-क्या बाते हुई है क्या-क्या कर रही थी बिलो और अब हमने आगे बुक वर्क करना है चले हैं हमाँ साथ बुक वर्क करें Okay depends अब हम page number 28 पे book work करते हैं okay friends page number है हमारा 68 sorry 68 page पे हमारा book work है चैने book work करते हैं हम हमारा सवाल है ये सवालों के जवाब अपनी copy में लिखिए लेकिन हम copy में नहीं लिखेंगे बलके हमने इसी में ही टिक लगा देंगे हम ये book work करना है आपने नमबर वन है बिल्लो कैसी बच्ची है खलंडरी या पढ़ने की शौकीन तब आपने इन दोनों में से टिक लगाना है खलंडरी कहते हैं शरार्थी को चुलबुली को और पढ़ने की शौकीन ना होने को लेकिन आपको तो पता है बिल्लो कैसी थी खलंडरी थी या पढ़ने की शौकीन थी जी खलंडरी थी वच्ची शरारती थी क्योंकि उसने अपने बैग में सब बस्ते में सब चीजें भरी हुई थी तो इसलिए किस पटिक लगाएंगे आप खलंडरी पे और कलंडरी के मिन्स मैंने आपको बता दिये चुलबुली शरारती पढ़ने की शौकीन नहीं है वो इस वज़ा से इसमें हमने कलंडरी बटिक लगा दिया चले हम नमबर टू पे आजाएं आपके ख्याल में ये नजम किसकी जबानी है अम्मी की अब्बू की या किसी और की अम्मी की बी नहीं थी ये पोएम अब्बू ने भी नहीं सुनाई थी बलके इसने इन्शा शाइर है उन्होंने ये नजम लिख्की है और सुनाई ढ किसी और की पार तिक लगा दे एम के सावर किसी और की पार अब पेज नमबर 69 पर आजाएं ओकेैं पेज नंबर 68 हमने कर लिया अब हम पेज नंबर 69 पर आते हैं 69 पर पेज पर क्या वरक के क्या सब्सक्राइब आो दीकिंए सब्सक्राइब जो आओ, खाओ, लाओ, देखें, मिल रही है नहीं है, जाओ से सब आवाजे मिल रही है, मिलती जुलती आवाज है, और हम आवास का, और हम आवास का जो आखरी का अलफाज होता है, जो हम राइट करते हैं, वो एक ही जैसा होता है, देखें, यहां भी यही था जाओ में, वाओ पे हमजा था, यहां पर भीवाओ पे हमजा, यहां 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 भीव भाइज अपिन्ते अल्फाज है उससे बाइज Cup अब है जानो कर अभे अभे में रानो लिगे सबका आखिर का जो यह इस लुफाज और एक किया है उन्वा नवा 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 नवानो यहां आखिर का फाहता जो बाइज को हैं ₹-iiii थे चले हम नीचे वाला वर्ट देखते है, नम्ले थार्ड उस पर क्या राइट हो वा है? भारी, पारी की हम ने हम अवज अलफाज लिखने हैं, भारी से मिलता जूरता अलफाज क्या है? सारी, प्यारी, और दुलारी, देखें सबके आखिर के अलफाज जो हैं वो क्या है चोटी आ रहा है सबके आखिर के अलफाज में भारी में भी चोटी है था और बागी जो मैंने जो हम आवाज अलफाज लिखें उसमें भी चोटी आ रहा है तो ये सब यानि के क्या है हम आवाज अल्फाज है उसी तरह आवाज निकल रही है इसकी भारी, सारी, प्यारी, दुलारी अब हमारा ये work कंप्रीट हो गया हम आवाज अल्फाज का अब हम next work पे आते हैं जित लिखे जिद लिखिये मिंस यानि उलट लिखनी है आपने जो भी वर्ट दिये हैं आपने उसका उलट लिखना है जिद लिखनी है जिद कहते हैं उलट को हलका हलका का उलट क्या होगी जिद क्या होगी हलका की भारी राइट कर रहे हैं सब में हमके साथ साथ अब क्या वर्ड दिया हुआ है यहां पर जाओ तो जाओ का हमने क्या वर्ड लिखना है जिद हम वर्ड क्या होगी जाओ की आओ कच्ची पक्की बात पहले जी यह complete होगी हमारा वर जिद लिख नहीं थी हमें हमने जिद लिख दी हलका की जिद क्या थी भारी जाओ की जिद क्या थी आओ कच्ची की जिद क्या थी पक्की और बात की जिद क्या थी पहले complete होगया हमारे यह work चले हम नीचे आते हैं सौतियात पढ़ते हम सौतियात में हमने नीचे ही नीचे क्या work करना है चले देखते हैं एराप यानी जेर, जबर और पेश आवाजों को मुख्तसर करते हैं यानी एराप कहते हैं जेर को, जबर को और पेश को और जब ये जब लग जाते हैं तो आवाजे क्या हो जाती हैं? मुक्तसर हो जाती है जब हम जेर लगाते हैं, जबर लगाते हैं या पेश लगाते हैं तो हमारी आवाजे जो हैं वो अलफास की क्या होती है? मुखतसर हो जाती है مثال यहां दीवी है खजेर है, यहां लिखावा है दाल ये नून दीन अब हमने इसकी आवास को मुखतसर कैसे करा हमने यहां को हमने, अगर हम ड्रॉब कर देते हैं और हम यहां पे जेर लगा देते हैं दाल और नून के साथ तो इसकी आवास क्या होगई मुखतसर होगई तो क्या हो गया यह इसकी अलफास दिन होगई अब ये नीचे देखें यहांपर इसके बराबर में भे, ये, डे, भेड भे, ये, भेड में हमने यह की आवास को हम ड्रॉब कर देते हैं और हम इदर भेडे के साथ जेर लगा देते हैं तो इसकी आवाज क्या हो गई? मुक्तसर हो गई तो इसलिए हमने जब जेर लगाते हैं तो आवाजे जो होती हैं मुक्तसर हो जाती है तो यहाँ भेड़ था और यहाँ पे हमने जेर लगा दिया तो इसकी आवाज क्या हो गई? भीड अब ये जेर की आवाज आपने देखी अब जबर की देखें जबर में है दाल, अलिव जबर दा, मिम साकिन, दाम अब यहाँ पे क्या लिकावा है? दाल, मिम अब यहाँ पर जबर लगा दिया यहे थो इसकी आवाज में अलिफ ड्रॉप कर दिया तो यहां इसकी आवास क्या हो गई? मुक्तसर हो गई इसकी आवास दम यहां दाम थी लेकिन हमने यहां पे जबर लगा दिया इसके साथ जबर लगावा है तो इसकी आवास क्या हो गई? मुक्तसर हो गई क्या हो गई आवाज उसकी दम अब यहां पे है ते, अलिफ, जबर, ता, लाम, सा, किन, ताल अब यहां आगे लिखावा है हमने अलिफ को ड्रॉप करते हैं और यहां पे सिर्फ हम ते और लाम लिखते हैं और इसके उपर जबर लगा देते हैं तो क्या बन गई इसकी आवाज तल इसकी आवाज यानि मुक्तसर हो गई यहां ताल थी आवाज और यहां पे आ रही है तल आवाज मुक्तसर हो गई तो क्या हो गई अगर जबर लगाने से आवाज इसकी मुक्तसर हो गई तल अब यहाँ पेश है पेश लिखावा है बेवाओ पेश बो लाम अलिव जबरला बोला ओके स्ट्राइंस हम कहां थे बेवाओ पेश बो लाम अलिव जबरला बोला अब हमने यहां पे आगे क्या करा है इन्होंने बे लाम अलिफ ला इसके साथ मिला दिया और वाओ को ड्रॉप कर दिया और उपर क्या लगा दिया पेश लगा दिया तो अवाज इसकी क्या हो गई मुक्तसर हो गई बुला अब है काव दो चश्मी हे वाओ पेश खो लाम साकीन खोल अब इसकी आवाज यहां के कैसे लिखी काव दो चश्मी हे लाम इन्होंने लिख दिया और वाओ को ड्रॉप कर दिया तो क्या गई इसकी आवाज में पेश लगा दिया तो क्या बन गई इसकी आवाज मुक्तसर हो गई खुल